तो दोस्तों आप सभी को प्यार बड़ा नमस्कार उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग स्वस्त होंगे मस्त होंगे आज फिर एक न्यू ब्लॉग के साथ आप सभी लोग का स्वागत है आज मैं लखीम पुराया हुआ हूँ मामा जी को दिखाने के लिए क्योंकि डाक्टर एंके वर्मा यह देख सकते हैं बोर्ड लगा है दिखाता हूँ आप लोग यह देख लिए हैं इनके वर्मा तो ही आया हुआ हूँ तो भी अंदर जो है नंबर लगे हैं सबके तो टाइम लगेगा तो देखिए अब एक कैमरे से यहां बहुत जो है भीड रहती है और हमें लग रहा है कि आजकल जो है पांच मसे एक आदमी तो बेमार ही है यह आवस्त है जो खम होता जा रहा है दिन पर दिन देख सकते हैं दोस्तों यह नया फूल बना है देखिए अस्पिताल के हालत क्या है भीड देखो भीड अस्पिताल के सामने पारकिंग तो नहीं है लेकिन जो है अभी फूल नया बना है तो अभी फूल चल नहीं रहा है इसलिए जहां गारिया खड़ी हो जाती जो है अभी देखो भी यही जो है नौस्ता किया था हम लोगों ने इसलिए बैठे है जो लोग अंदर दिखाते हैं इसलिए जो प्राइब। जो नहीं दोटना बरा नाम नहीं जो अप्शाल के लिए पारिया और नहीं तो नहीं जो नहीं के लिए अधिये भाई बीड नहीं लो अधिया भाई भीड दो देख सकते हैं, इस टाइम भीड़ बहुत रहती है, हम भी आये थे, इस कालर फार्म आनलाइन पर आने गये थे, तो आनलाइन हो गया है, लेकिन जो फोटोकापी निकलेगी लगभग, जो फार्म फिल हो गया है, वो निकले 12 की वे 4 क्याया है, 24 गंटे बाद, इस अझाहिए, वो देखिये हैं, जाच ड़ा, शत्त्य नहीं है, बहुत आनलाइन जर्ख सकते हैं भाई सबी लोग अपने काम में देशना हैं देखिए भाई गन्ना जो है यहां बजाज मिल फेक्टरी को जाता है इन बोगियों की वज़े से जो आते हैं गन्ना लेकर तो सिंगल है रोड तो इसलिए भीड़ बहुत हो जाती है लोग दोस्तों आग सबी को प्यार बखाना मस्कार उम्मीद करता हूँ आग सबी लोग पस्ता हूँगे मस्ता हूँगे चलता हूँ मंदिर टाइम हो चुका है चलता हूँ मंदिर आज पूरा दिन जो है दोड़ भाग में निकल गया सुबह गए थे दवा लेने पिर वहां से आए पिर चलेगे फार्म भनने अब जो है रोज की तरह आज फिर मंदिर जाना है आज मंदिर के अंदर आप सभी लोगों दिखाते हैं क्या कुछ यह देखो है हमारे महले के लड़के जा रहे हैं भूमने आज मंदिर के अंदर सब दिखाएंगे फूरा विद्धवत आप सभी लोग देखिएगा देखिए मितल चुका हूँ आ गया हूँ हाई वे पे खोटार रोड हाई वे आज एक जगे निमंत्रण है तो पहले मंदिर जाऊंगा अक्षे बाद सामको दावत है फिर वहाँ जाऊंगा देख सकते हैं रात में कोई भी सहर हो चाहें छोटा हो चाहें बड़ा हो और खूब सूरत लगने लगता है जब लाइट के जलती है अब मंदिर पहुचने ही वाला हूं देख लो ये चोटी ये मंदिर की उपर चोटी दिख रही है ये देखे मंदिर आ चुका हूं ये मंदिर दोस्तों मैं मंदिर पहुचन चुका हूं अब आप लोगों को कि दिखाते हैं मंदिर के अंदर हूं आप लोगो पूरा मंदिर दिखाएंगे ये देखो बटक भेरवनाथ की आरती की तैयारियां हो रही है तो थोड़ी देर में आरती होने वाली माता नारायनी की ये मंदिर बना है सिव जी का वहां जो है आरती पूजा कर रही है देखो चुंगो मंगो घूमर है बड़े वाले मंदिर में जो है अंदर नाराणी में या थिन हो रहता है यह यह वहां जो है कैम्प लगना ठीक नहीं ठीक तो कहीं नहीं रहता है लेकिन जो है आप लोगों को इसी बहाने दरसन करा देखेंगे रहता है यहां भीड तो काती होती है साम को पूजा करने के लिए आते हैं आते हैं इस जो हैं आते हैं लोगों को पूजा पाती है नात शकल शंपदा तुम्हारी मैं शेवक समेत शुतनारी दीन नहालु विरज शंभारी परनात ममशंकटवारी देवी पूजी पदे कामरा अमीद करता हूँ आप सभी लोग स्वस्त होंगे माँ देखते रहे हैं मेरे चैनल सौरव वर्मा ब्लाग्स को मंदिर का भी हुआ रहे हैं मंदिर को एक बार आना चाहिए दिन में आओ जह साम को बहुत अच्छा लगता है जीवन में कभी का बोलते हैं जो नकारात्मक चीजे होती है मेरा मानना है मनुष्य के अंदर बदलावाने शुरू हो जाते हैं देखते रहे हैं पूरा वीडियो